रहे हैं बांग्लादेश प्रीमियर लीग का match Kulanga tiger versus Rangpur Riders, उसका हम लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे हैं दोस्तों। तो जल्दी से लाइव सेशन को ज्वाइन कीजिए, काफ़ी टाइम हो गया है हमने लाइव किए हुए, तो आज हम लाइव कर देते हैं। तो जल्दी से आ जाइए और लाइव को एंजॉय कीजिएगा आज के मैच के लिए दोस्तों। जल्दी से आ जाइए दोस्तों, लाइव को एंजॉय करते हैं। अभी रंगपुर राइडर ने टॉस जीता है और पहले गेंदबाजी का फैसला किया है दोस्तों। जल्दी से लाइव सेशन को ज्वाइन कीजिए दोस्तों। रंगपुर राइडर ने टॉस जीता है, पहले गेंदबाजी का फैसला किया है। दोस्तों लाइव स्ट्रीम में आपका स्वागत है। अभी रंगपुर राइडर ने टॉस जीता है, पहले गेंदबाजी का फैसला किया है। तो अब आज के मैच के लिए कुछ इम्पोर्टेंट चेंजेस हुए हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। आज के मैच के लिए धनुष सना का अवेलेबल है, जो श्रीलंका के काफ़ी अच्छे बैट्समैन हैं, वो आज आपको दोस्तों खेलते हुए नज़र आएंगे। आज हम मेगा लीग को जीएल हिट करने का प्रयास कर रहे हैं, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। आज हमारा टारगेट रहेगा दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि आज का टाइगर टारगेट है हमारा इस लीग को जो आ, तीन पॉइंट नब्बे करोड़ का जो टारगेट है उसको पूरा करना है, तो उसके लिए आप वीडियो को वॉच करते रहिएगा। आज 49 की एंट्री है, आ, इसमें आपको मिलेंगे तो इसको आप विन कर सकते हैं दोस्तों आज के मैच के लिए, जो काफ़ी अच्छा मैच है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों बात की जाए तो रंगपुर राइडर्स ने टॉस जीता है, पहले गेंदबाजी का फैसला किया है। तो अब इम्पोर्टेंट प्लेयर के बारे में डिस्कस कर देते हैं। तो चलिए प्लेइंग इलेवन की तरफ चलते हैं आज के मैच के लिए। तो प्लेइंग इलेवन में देखिए दोस्तों जो चेंजेज हुआ उसकी बात कर देते हैं। तो आज के मैच के लिए आ, रंगपुर की तरफ से विकेट कीपर सेक्शन से नूरुल हसन हो गए और शकीबुल हसन जो ऑलराउंडर सेक्शन में आपको नज़र आ रहे हैं काफ़ी अच्छे हैं। ओपनिंग करेंगे दोस्तों रोनी तलुकदार और इनके साथ में मिडिल ऑर्डर में आएंगे मेहंदी हसन और शामीम हुसैन जी। इसमें एक मैच में काफ़ी अच्छी पारी खेली थी। इसके अलावा दोस्तों की जाए तो मैं आपको बता देता हूं कि रूपल मंडल बॉलिंग सेक्शन से अवेलेबल होंगे। हसन महमूद जो कंटिन्यू खेल रहे हैं बट ये अच्छा स्कोर बॉलिंग विकेट नहीं ले पा रहे हैं। नबी ओमर जई और इसके साथ में ब्रडन किंग होंगे आज के मैच के लिए दोस्तों। कुलंगा टाइगर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है आज के मैच के लिए। इनके ओपनिंग सेक्शन से दोस्तों होंगे आ, जो अनामुल हक और इवान लुइस ओपन करेंगे और फर्स्ट डाउन के लिए इनके अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी अपिट हुसैन आ सकते हैं। और आपको सरप्राइज होगा कि आज के मैच के लिए अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। जब इनका बैटिंग ऑर्डर क्लब्स होगा तो अपिट हुसैन उस मैच में कुछ अच्छा कर सकते हैं। साथ में धनुष सनका आज के मैच के लिए अवेलेबल हो गए हैं, तो सनका को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट हो सकता है। एस सोहान जो एक नया यंग टैलेंट है पाकिस्तान का, ये अफगानिस्तान का बॉलर। और महमूद हसन जो है काफ़ी अच्छा है बैट्समैन, इसको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं दोस्तों आज के मैच के लिए। और बॉलिंग सेक्शन से आज के मैच के लिए नवाज को इंक्लूड किया गया है दोस्तों, तो इम्पोर्टेंट होगा। और नाहिदुल इस्लाम तो साथ में है ही। तो चलिए अब हम अपनी टीम को क्रिएट कर देते हैं और आज के मैच के लिए जो इम्पोर्टेंट प्लेयर बनते हैं उनको अपनी टीम में ट्राई करने का प्रयास करते हैं। तो चलिए, तो रंगपुर राइडर ने टॉस जीता है, पहले गेंदबाजी का फैसला किया है। तो चलिए इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में डिस्कस कर देते हैं। तो फिलहाल हम अपनी टीम के जो प्लेयर आज के मैच के लिए बाहर जा रहे हैं उनको हम अभी ड्रॉप कर देते हैं दोस्तों। आपको बता देते हैं कि आज के मैच के लिए प्लेयर को हम ड्रॉप अभी करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से आज के मैच के लिए जो बेस्ट पिक होगा जीएल के लिए आप ट्राई कर सकते हैं दोस्तों रोनी तालुकदार को, और एसएल के लिए नूरुल हसन आज बेस्ट पिक होगा कि आपको विकेट कीपिंग प्लस बैटिंग से पॉइंट देगा। आज के मैच के लिए साई होप अवेलेबल नहीं है तो इसे आप इग्नोर करके चलिएगा। अब बैटिंग सेक्शन से जो दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं तो KHT का ओपन बैटिंग है, तो आज के मैच के लिए अनामुल हक ओपनिंग करेंगे, साथ में लुइस खेलेंगे। बट मुझे लगता है कि ये आज के मैच के लिए स्ट्रगल करेंगे। तो सामने रंगपुर के बॉलिंग देख लेते हैं, तो बॉलिंग से आज के मैच के लिए कौन सा प्लेयर विकेट ले सकता है हम उसको अब अपनी टीम में ट्राई करने का प्रयास करेंगे। तो आज के मैच इसके लिए दोस्तों नंबर वन पंट पिक होगा हसन महमूद, जो राइट आर्म फास्ट आपको करते देगा। लगातार कंसेक्टली दो मैच से विकेट ले जा रहा है, बट आज के लिए इंपॉर्टेंट होगा तो हसन महमूद को अपनी टीम में जरूर ट्राई कीजिएगा। साथ में बॉलिंग सेक्शन से रिपन मंडल की बात की जाए तो ये आपको दोस्तों डेथ में बॉलिंग करता हुआ नजर आता है, तो रिपन इंपॉर्टेंट हो सकता है। बट ऑलराउंडर सेक्शन जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हो गए हम उनको उन पर फुल फोकस करेंगे। अब वीडियो के साथ साथ आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा आज के मैच के लिए। तो हम फिलहाल के लिए शकीब अल हसन को ट्राई कर रहे हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट होगा। मोहम्मद नबी इंपॉर्टेंट होगा, ये आपको बॉल और बैटिंग से पॉइंट देगा। साथ में मेहंदी हसन और मोहम्मद नवाज और Afif Hossain is very important दोस्तों, इनको ट्राई करना कंपलसरी है आज के मैच के लिए। तो ये जो हमारे सिक्स ऑलराउंडर है सब अपनी टीम में हम पिक करके चलेंगे, किसी प्लेयर को ड्रॉप करने का रिस्क हम नहीं ले सकते हैं आ, कि allrounder section is very important. अब बैटिंग सेक्शन से दोस्तों आज के मैच के लिए Babar Azam is very important player, उसको हम अपनी टीम में ट्राई करेंगे। और बॉलिंग सेक्शन की तरफ मैं आपको ले चलता हूँ तो सेकंड इनिंग्स में जो बॉलिंग सेक्शन से नाहिदुल इस्लाम या एम इस्लाम ये विकेट ले सकते हैं, बट इनके जो चांसेस थोड़े से लो नज़र नज़र आ रहे हैं, तो इसको देखते हुए आप इन्हें अवॉइड कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं आज के मैच के लिए एक बेस्ट पिक हो सकता है दर्शन सनगा, उसको अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ, इम्पोर्टेंट है आज के मैच के लिए दोस्तों। दर्शन सनगा इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों। ये सेवन थ्री का कॉम्बिनेशन हो गया है। अब एक प्लेयर को हम पिक करना है। विकेट कीपिंग सेक्शन से नूरुल हसन को पिक किया है, बैट्समैन सेक्शन से बाबर आजम धनुष सनाका को पिक किया है, ऑलराउंडर सेक्शन से शकीब अल हसन, मोहम्मद नबी, मैन मेहंदी हसन और इसके साथ में मोहम्मद नवाज, अफीफ हुसैन को ट्राई किया है, उमर जय और हसन मोरिद को ट्राई किया है हमने। रंगपुर का पहले बॉलिंग है तो ये बॉलिंग से विकेट ले लेंगे। अब हम एक बैट्समैन और पिक करना है जो कुलंगा टाइगर से होगा। तो हम देखते हैं कि अब फिलहाल के लिए हम आ, आज के मैच के लिए लुइस आनाम हॉक को ट्राई नहीं कर रहे हैं। आ, किंग इम्पोर्टेंट हो सकता है, बट जो बॉलिंग सेक्शन से आज के मैच के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है नाइदुल अच्छा कर रहा है, बट मैं मेरा सजेशन है कि आज के मैच के लिए आप बैटिंग सेक्शन से ही प्ले ट्राई करें तो अच्छा हो सकता है। आप के एस टी के तरफ से लो ऑर्डर में जो प्लेयर बैटिंग कर सकता है, जो बैटिंग से पॉइंट दे सकता है, उसको ट्राई करने का प्रयास कीजिएगा। तो के एस टी की तरफ से ऐसा कौन सा प्लेयर है जो लो ऑर्डर में बैटिंग करता है, तो उसमें ज़्यादा संभावना है कि एम हुसैन जॉय कुछ अच्छा कर सकता है। सनका को हमने पिक कर लिया है, बट अब बॉलिंग सेक्शन से जो इम्पोर्टेंट प्लेयर हो सकता है हम उसको हम अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो आज के मैच के लिए। तो जो वो प्लेयर हो सकता है नाहिदुल इस्लाम, लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है, लगातार विकेट नहीं ले पा रहा है, बट मैं सजेशन होगा कि आज के मैच के लिए नाहिदुल इस्लाम या फिर दोस्तों एम इस्लाम अकॉन को ट्राई कर सकते हैं, या फिर नौशन अहमद। नौशन अहमद अच्छा प्लेयर है जो आपको बैट और बॉल से पॉइंट दे सकता है सेकंड इनिंग्स में। तो आज के मैच के लिए नौशीन अहमद को ट्राई किया जाए या फिर बैटिंग सेक्शन से एक प्लेयर को ट्राई किया जाए, जिसमें मेरा सजेशन है कि M Hasan Joy is very important. M Hasan Joy important है, बट दोस्तों एक प्लेयर आपका कॉल होगा। तो अभी एक प्लेयर के लिए आप बॉलिंग से पिक करोगे या बैटिंग से दोस्तों, तो मेरा सजेशन है कि आप नीचे से प्लेयर पिक करने का पिक प्रयास कीजिएगा कि विकेट आज के मैच के लिए जा सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं दोस्तों एम हसन जॉय को पिक करके चल रहा हूँ। आज के मैच के लिए ये सिर्फ पिक हो सकता है जो आपको बैटिंग से कुछ फैंटेसी पॉइंट दे सकता है। बॉलिंग के लिए मैं आज के मैच के लिए इतना प्रीपेयर नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, तो फिलहाल के लिए मैं इनको ड्रॉप करके ही चल रहा हूँ। तो हमारी ये टीम बन के तैयार हो गई है। आ, बैटिंग सेक्शन से दोस्तों आज के मैच के लिए हमने पिक किया है आ, बाबर आजम को, एम हसन जॉय को और दी सनका को हमने पिक किया है। साथ में ऑलराउंडर सेक्शन से सेवन ऑलराउंडर को पिक किया है, शकीब, मोहम्मद नबी, मेहंदी हसन, उमर जय और ए हुसैन और नवाज को पिक किया है। और बॉलिंग सेक्शन से तो ओनली एक प्लेयर को ट्राई किया है। अब सेकंड इनिंग की बॉलिंग से दोस्तों मैं आपको सजेशन कहूँगा कि आप नसून अहमद या फिर नाहिदुल इस्लाम दोनों में से किसी एक प्लेयर को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। कोई भी प्लेयर अच्छा कर सकता है, बट चांसेस थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। और नसून अहमद बैटिंग से भी आपको पॉइंट दे सकता है। फिलहाल के लिए मैं डी सन्ना का और एम हसन जॉय को साथ में ट्राई कर रहा हूँ। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो आज के मैच के लिए फेवरेट अपने दोस्तों शकीब अल हसन को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। वाइस कैप्टन की बात की जाए तो दोस्तों आज के मैच के लिए मैं बाबर आजम को अपनी टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। तो चलिए हम अपनी टीम रेडी कर लेते हैं। तो चलिए हम अपने टीम का कैप्टन हम बना देते हैं शकीब अल हसन को अपना टीम का कैप्टन बना देते हैं दोस्तों। तो आज के मैच के लिए शकीब अल हसन को कैप्टन बना देते हैं। वाइस कैप्टन की बात की जाए तो बाबर बाबर को बना देते हैं। तो ये हमारा टीम बन के रेडी हो गया। ये है दोस्तों टीम वन। इसमें हमने थोड़ा सा रिस्क लिया है और आज के मैच में रंगपुर रेडर को पूरा फेवर किया है। आ, उनके जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को हमने ड्रॉप करने का प्रयास किया है कि ऊपर से विकेट जा सकते हैं। और विकेट टेकर की बात की जाए दोस्तों आज के मैच के लिए विकेट में शकीब, नबी, मेहंदी हसन, उमर जय और हसन महमूद, इन्हीं प्लेयरों में से आज विकेट लेंगे आज के मैच के लिए ज़्यादा से ज़्यादा, तो इन्हीं को मैंने ट्राई किया है। और पंट पिक में आप सना का या अपिट हुसैन को भी सी और वीसी ट्राई कर सकते हो आज के मैच के लिए दोस्तों। तो ये है टीम वन का कॉम्बिनेशन। अब हम अपने टीम सेकंड के कॉम्बिनेशन की तरफ मैं आपको ले चलता हूँ। और इसके बाद में हम अपना अंतिम कॉम्बिनेशन भी बनाने का प्रयास करेंगे। तो चलिए अब टीम सेकंड के कॉम्बिनेशन की तरफ मैं आपको ले चलता हूँ दोस्तों। तो साथ साथ में वीडियो का थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा, इससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा, क्योंकि हम दो दिन से कंटिन्यू लाइव नहीं कर पा रहे हैं। आज थोड़ा सा मौका मिला है तो हम करने का प्रयास कर रहे हैं दोस्तों। आ, सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं फिर से रिमाइंडर करूंगा कि आज के मैच के लिए नूरुल हसन जो सेफ ऑप्शन हो सकता है, बट रोनित तेंदुलकर ओपन कर रहे हैं, इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, बट I don't know आज के मैच में क्या करेंगे। तो फिलहाल के लिए मैं सेफ ही जाना प्रीफर करूंगा आज के मैच के लिए। बैटिंग सेक्शन से जो इम्पोर्टेंट प्लेयर होंगे, Babar Azam is very important. इसके साथ में डी सनका आज के मैच के लिए इम्पोर्टेंट, बैटिंग और बॉलिंग से ट्राई कर सकते हो डी सनंका को। और इसके अलावा दोस्तों कोई किसी प्लेयर को मैं ट्राई करने का प्रयास नहीं कर रहा हूँ। एक प्लेयर हो सकते हैं बी किंग, बी किंग को आप ट्राई कर सकते हैं कि कंटिन्यू दोस्तों दो मैच से जीरो जीरो पर जा रहा है, तो बी किंग को ट्राई करना बनता है आज के मैच के लिए। तो आप एक प्लेयर को आप ड्रॉप कर सकते हैं जिसमें ऑलराउंडर सेक्शन से जो आपको आ, कम से कम पॉइंट दे उसको आप ट्राई आप ड्रॉप करने का प्रयास कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं बी किंग को ट्राई कर रहा हूँ इस सेकंड जीएल टीम में। तो आज के मैच में कुछ फैंटेसी पॉइंट दे सकता है। शकीब को ट्राई करूंगा, नबी, मेहंदी हसन, ओमर जाई को आज के मैच के लिए फ़िलहाल मैं ड्रॉप करूंगा। आई दोस्तों काफ़ी बड़ा रिस्क है, बट मुझे लगता है कि आज के मैच में के लिए रिस्क लेना पड़ेगा मुझे। कि वो उमर जाई की बात की जाए तो बॉलिंग से इतने पॉइंट नहीं दे पा रहे, बैटिंग से पॉइंट देते हैं। आज के मैच में पता नहीं कितना बैटिंग आएगा, तो हाँ थोड़ा सा इसे रिस्क लेकर ड्रॉप कर रहा हूँ। फिलहाल के लिए मोहम्मद नवाज और अपीट हुसैन को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ दोस्तों। बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए तो आज के मैच के लिए जो दो बेस्ट पिक हैं, और दोस्तों बॉलिंग में फिर से लाइनअप में चेंज हुआ है, तो चलिए अभी लाइनअप में चेंज हुआ है, तो मैं रिगार्डिंग लाइनअप के चेंज के अकॉर्डिंग थोड़ा सा आज मोहम्मद वासिम की एंट्री हो चुकी है, तो मोहम्मद वासिम को अपनी टीम में ट्राई करते हैं और हसन महमूद को अपनी टीम में ट्राई करते हैं दोस्तों। तो ये है टीम आज का। तो इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो आज के मैच के लिए जो बेस्ट कैप्टन निकल कर आ रहे हैं तो मोहम्मद नबी और हम मेहंदी हसन, ठीक है। तो ये आज के मैच के लिए बेस्ट पिक हो सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं मोहम्मद नबी को कैप्टन बना रहा हूँ। और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो आज के मैच के लिए जो अच्छे हो सकते हैं, जो मेहंदी हसन, ठीक है। तो मोहम्मद नबी और मेहंदी हसन के साथ में मैं जा रहा हूँ कैप्टन और वाइस कैप्टन दोस्तों। ये है टीम सेकंड। अब फर्स्ट टीम में दोस्तों जो उस टाइम हमने लाइनअप चेक किया था उस टाइम मोहम्मद वासिम अवेलेबल नहीं थे, तो उसे हम नहीं ले पाए थे। तो फिर से हम फर्स्ट टीम में मोहम्मद वासिम को अपनी टीम में ट्राई करने का प्रयास करेंगे। तो आज के मैच के लिए हम किस प्लेयर को ड्रॉप करें, तो आज के मैच के लिए एम हसन को ड्रॉप करके मोहम्मद वासिम को ट्राई करने का प्रयास करेंगे कि ये आपको बैटिंग और बॉलिंग से काफ़ी अच्छे फैंटेसी पॉइंट दे सकते हैं। कैप्टन की बात की जाए तो शकीब अल हसन को हम अपनी टीम में कैप्टन करेंगे। वाइस कैप्टन की बात की जाए तो बाबर आजम को अपनी टीम में वाइस कैप्टन करेंगे दोस्तों। तो ये हो गया टीम आज, आज के मैच का, तो आप देख सकते हो दोस्तों। टीम को सेव कर देते हैं। ये है टीम आज का। आ, ये इसमें कैप्टन किया है मोहम्मद नबी को, वाइस कैप्टन किया है मेहंदी हसन को। आ, बैटिंग सेक्शन से हमने पिक प्लेयर की है दोस्तों दनुष सनका जो श्रीलंका के आ, बै, बैटिंग ऑलराउंडर हैं, बाबर आजम जो पाकिस्तान के बैटर हैं और ब्रैडन किंग जो वेस्ट इंडीज़ के हैं। आ, विकेट कीपिंग सेक्शन से नूरुल हसन को ट्राई किया है और ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों आज के मैच के लिए ट्राई किया है हमने शकीबुल हसन, मोहम्मद नबी और मेहंदी हसन को ट्राई किया है, साथ में मोहम्मद नवाज और अफीफ हुसैन को ट्राई किया है। बॉलिंग सेक्शन से हसन महमूद और मोहम्मद वासिम को अपनी टीम में ट्राई किया है आज के मैच के लिए। ये टीम का कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है और ये अगर इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन क्लिक करते हैं तो डेफिनेटली अच्छा रैंक आ सकता है आज के मैच के लिए। आज नबी कुछ कमाल कर दे और साथ में मेहंदी हसन भी अपना तूफान दिखा दे तो आ, अच्छा हो सकता है। तो चलिए इस टीम को ट्राई कर सकते हैं आप। और मैं दूसरी एक टीम में आज के मैच के लिए मैं जो कुलंगा टाइगर के फेवर में भी बनाने का प्रयास करूंगा, क्योंकि डे का मैच, डे के मैच में कुछ भी पॉसिबल हो सकता है कि कोई इस मैच में कोई भी ड्यू नहीं आएगी, तो उसके रिगार्डिंग हम टीम बनाने का प्रयास करते हैं। और थर्ड टीम अपनी बना लेते हैं दोस्तों। तो अभी जल्दी से आप देख लीजिए, हम अपनी थर्ड टीम जिसमें हम कुलंगा टाइगर के फेवर में हम बनाने का प्रयास कर रहे हैं दोस्तों। तो थर्ड टीम को हम कुलंगा टाइगर के फेवर में बना देते हैं। तो जो विकेट कीपिंग सेक्शन से नूरुल हसन को पिक करेंगे, बैटिंग सेक्शन से बाबर आजम जो कंजक्टली अच्छा खेल सकते हैं, सनका इस विकेट पर उनको काफ़ी अच्छा रास आएगा और इसके साथ में बी किंग फिलहाल इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है तो इन्हें अवॉइड करके चल रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से ओनली दोस्तों दो प्लेयर मैं आज के मैच के लिए पिक करके चल रहा हूँ। और जो ऑलराउंडर सेक्शन से हो गए जो इम्पोर्टेंट हो सकते हैं आज के मैच के लिए, जो अच्छा कर सकते हैं, इसमें एक तो मोहम्मद नवाज और अफीफ हुसैन डेफिनेटली अच्छा कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन से आज के मैच के लिए मेहंदी हसन जो अच्छा कर सकता है और जो मोहम्मद नबी भी अच्छा कर सकता है। उमर जय ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था दोस्तों। तो फिलहाल के लिए शकीब को हम ट्राई कर रहे हैं बॉलिंग सेक्शन से और नबी को ट्राई कर रहे हैं। उमर जय को दोस्तों फिलहाल के लिए हम अवॉइड करके चल रहे हैं क्योंकि आज के मैच में इतने विकेट लेगा इसकी कोई श्योरिटी नहीं है। बॉलिंग सेक्शन से हसन महमूद को ट्राई कर रहे हैं दोस्तों और जो इमाद वासिम को ट्राई कर रहे हैं और एम इस्लाम अकोन इसको हम ट्राई करने का प्रयास कर रहे हैं। लगातार काफ़ी अच्छे ये फॉर्म में नहीं है बट इसको हम अपने टीम में रिस्क लेकर ट्राई कर रहे हैं। इस टीम में मैं दोस्तों आज के मैच के लिए मैं फेवर करना चाह रहा हूँ जो ये अपनी रंगपुर राइडर को फेवर करना चाह रहा हूँ। इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो दोनों पाकिस्तानी प्लेयर को मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन दूंगा। जिसमें कैप्टन की बात की जाए तो मोहम्मद नवाज को दूंगा, वाइस कैप्टन की बात की जाए तो आज के मैच के लिए मोहम्मद वासिम या फिर डी सनका को देने का प्रयास कर सकता हूं। मोहम्मद वासिम लगता है आज के मैच के लिए पूरे ओवर करेंगे और डी सनका भी बॉलिंग ऑलराउंडर है, बॉलिंग कर सकता है बट I I don't know, इसलिए मैं फ़िलहाल के लिए कैप्टन कर रहा हूँ मोहम्मद नवाज को, वाइस कैप्टन कर रहा हूँ दोस्तों मोहम्मद वासिम को। दोनों पाकिस्तानी ब्रदर आज के मैच के लिए कमाल कर सकते हैं। और पंट पिक में हमने आज के मैच के लिए ट्राई किए हैं दोस्तों, तीन पंट पिक में ट्राई किए हैं आज के मैच के, देख सकते हैं हसन महमूद और मोहम्मद इस्लाम अकौन और साथ में इधर से ट्राई किया है दसिना सना को, को इम्पोर्टेंट पंट पिक के रूप में ट्राई किया है। होप ये टीम आज रॉक करे और एक तरफा क्लीन करके आए जीएल आज के मैच के लिए। तो ये सजेशन है और आज का ये जीएल टीम है दोस्तों, तो इस जीएल टीम के साथ आप जा सकते हैं दोस्तों आज के मैच के लिए। तो चलिए अब हम अपने सर्कल की तरफ चलते हैं और माई इलेवन सर्कल की टीम बना देते हैं जल्दी से दोस्तों। तो अभी तीन मिनट का टाइम है, तो चलिए माई इलेवन सर्कल की हम टीम बना देते हैं। तो चलिए, और ड्रीम इलेवन और फैंटेसी रिलेटेड यही ये भी काफ़ी अच्छा ऐप है, इसमें भी आप ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। आज के मैच के लिए आप यहाँ पर जो एक फ़ोन का आईफोन विन कर सकते हो दोस्तों। तो चलिए हम माई इलेवन सर्कल का टीम को क्रिएट कर देते हैं दोस्तों। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से नूरुल हसन को हम अपनी टीम में ट्राई करेंगे। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों आज के मैच के लिए बाबर आजम को ट्राई करेंगे और और इसके बाद में किंग खेल रहे हैं और इसके अलावा बाकी प्लेयर कोई ऑप्शन अवेलेबल नज़र नहीं आ रहा है, तो फिलहाल इसे अवॉइड करके चलेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से मेहंदी हसन, अपर्ट हसन, मोहम्मद नबी और शकीबुल हसन, मोहम्मद नवाज और धनुष सनेका को हम अपनी टीम में ट्राई कर रहे हैं। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों आज के मैच के लिए जो हसन महमूद को ट्राई कर रहे हैं, मोहम्मद वासिम को और मुकुदुल इस्लाम को हम अपनी टीम में ट्राई कर रहे हैं दोस्तों। कैप्टन की बात की जाए तो इस टीम में मोहम्मद नवाज को कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो मोहम्मद वासिम को हम वाइस कैप्टन बना रहे हैं दोस्तों। इस आज के कॉन्टेस्ट की बात की जाए तो आज के मैच के लिए हम बड़ा कॉन्टेस्ट ही ट्राई करने का प्रयास करेंगे, जिसमें दोस्तों बात की जाए तो हमारा फेवरेट कॉन्टेस्ट होगा उसको हम प्ले करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए इस कॉन्टेस्ट को हम ज्वाइन कर लेते हैं दोस्तों। तो चलिए अभी कॉन्टेस्ट ज्वाइन हो गया है, इस कॉन्टेस्ट के साथ आप विन कर सकते हो दोस्तों। ये है टीम आज की, देख लो सर्कल की टीम में आपको शो कर देता हूँ। तो ये है टीम दोस्तों हमने जो बनाई है, इस टीम को देख लो आज की। थोड़ा सा रिस्की कॉम्बिनेशन है बट फायर पिक हो सकता है। मोहम्मद नवाज और मोहम्मद वासिम दोनों एक अच्छे पाकिस्तानी बल्लेबाज और ऑलराउंडर है, तो उनको मैं ट्राई कर रहा हूँ। तो अभी चलो दोस्तों डेडलाइन का टाइम आ गया है, तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लाइव सेशन जो होगा। मैं आपको रिमाइंडर कर देता हूँ जो आज का नेक्स्ट लाइव सेशन, अभी मैच का डेडलाइन क्लोज हो गया है दोस्तों। नेक्स्ट लाइव सेशन होगा जो भारतीय समय अनुसार मैं आपको बता देता हूँ। भारतीय समय अनुसार दोस्तों एक इसका हम लाइव सेशन करने का प्रयास करेंगे दोस्तों। जो Zimbabwe women versus Ireland women का जो है इसका लाइव सेशन लगभग तीन पचास पर हम लाइव सेशन इसका लाएंगे। तीन पचास में साथ में दोस्तों इसका बांग्लादेश और ये इसका लाइव सेशन दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि हम इसका लाइव सेशन लाएंगे आपको लगभग चार बज के पचास मिनट पर इसका लाइव सेशन लाएंगे दोस्तों आज के मैच के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लाइव सेशन में। आपका दिन शुभ।